हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो में करेंगे Rajasthan Police Constable एग्जाम के लिए Practice Set नंबर वन, जिसमें हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। गाइस, पहला क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत की प्रथम तथा अंतिम महिला शासिका जो थी वो कौन थी? तो ये हो जाएगा रजिया सुल्तान या रजिया बेगम कह सकते हैं। संसद के दोनों सदनों के सदस्य रहे बिना कोई व्यक्ति कब तक मंत्री के रूप में बना रह सकता है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन सी छः माह। भारत और चीन के बीच सीमा रेखा क्या कहलाती है? तो ऑप्शन डी मैकमोहन रेखा कहलाती है। My country my life पुस्तक के लेखक कौन है? तो my country my life पुस्तक के लेखक हैं लाल कृष्ण आडवाणी। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय जो है ये कहाँ है? तो ऑप्शन ए न्यूयॉर्क। विशिष्ट प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? तो ऑप्शन बी ओम मीटर होता है। निम्नलिखित में से कौन सी धातु तरल अवस्था में पाई जाती है? तो देखिए तरल अवस्था में जो धातु पाई जाती है वो है आपकी पारा, जिसको कहते हैं मरकरी या कह सकते हैं एच जी। एल्काइन का सामान्य सूत्र क्या होता है? तो एल्काइन का सामान्य सूत्र होता है सी थ्री एच फोर। आग बुझाने वाली गैस है, तो आग बुझाने वाली गैस कौन सी होती है? ऑप्शन सी कार्बन डाइऑक्साइड या कह सकते हैं सी ओ टू। पादप कोशिका की भित्ति जो है वो किसकी बनी होती है? तो पादप कोशिका की भित्ति बनी होती है ऑप्शन बी सेलुलोज की बनी होती है। अगला क्वेश्चन है, पादप कोशिका की जो भित्ति है वो किसकी बनी होती है? तो पादप कोशिका की भित्ति बनी होती है सेलुलोज की। एक टेराबाइट एक टीबी में कितने गीगाबाइट होते हैं? तो ये होते हैं आपके ऑप्शन बी दस सौ चौबीस। सीपीयू का कौन सा भाग है जो अन्य सभी कंप्यूटर कंपोनेंट्स की गतिविधियों को कोऑर्डिनेट करता है? तो option C control unit CU. Integrated circuit chip का विकास किसने किया था? तो ये किया था ऑप्शन सी जे एस किल्बी ने किया था। बिजली बंद कर दिए जाने के बाद जो स्टोरेज अपना डाटा रखती है उसे क्या कहते हैं? उसको कहते हैं option C non volatile storage. User application software hardware को कनेक्ट करते हुए इंटरफेस के रूप में फंक्शन करते हुए किस प्रकार का सॉफ्टवेयर कंप्यूटर प्रोसेसों को मैनेज करता है? तो ऑपरेटिंग सिस्टम।
क्वेश्चन है under root zero point zero one four four का मान क्या होगा? तो देखिए under root zero point one four four को क्या लिख सकते हैं? तो आप लिख सकते हैं एक सौ चौवालीस बटे दशमलव हटाएंगे ये आपका, तो नीचे एक बढ़ाएंगे, और कितने ये हैं आपके अंक, चार बार, और चार नीचे, चार जीरो नीचे बढ़ा देंगे। ओके, अब देखिए एक सौ चौवालीस के फैक्टर क्या होते हैं। एक सौ चौवालीस के फैक्टर हो जाएंगे आपके, अगर वैसे देखा जाए तो देखिए एक सौ चौवालीस होता है बारह का स्क्वायर, मतलब बारह इंटू बारह, और ये जो एक दस हज़ार है ये हो जाएगा सौ इंटू सौ, और रूट में आपके दो दो के जोड़े बनते हैं, तो इसको बाहर निकालेंगे तो आपका कितना आ जाएगा बारह बटे सौ। यह आपका आंसर हो जाएगा जीरो पॉइंट ट्वेल्व, मतलब जीरो पॉइंट बारह। तो option A is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन है, एक कार्य को दस दिन में पूरा करने के लिए दो सौ सत्तर व्यक्तियों की आवश्यकता होती है। तो डी वन मतलब दिनों की संख्या आपकी पहले कितनी है, दस दिन, और व्यक्तियों की संख्या मतलब एम वन की संख्या कितनी है स्टार्टिंग में दो सौ सत्तर। यदि एक सौ अस्सी व्यक्ति काम करेंगे मतलब एम टू बराबर कितना है एक सौ अस्सी, तो कि उसे कितने दिनों में पूरा करेंगे, मतलब डी टू की वैल्यू बतानी है। तो इसके लिए फार्मूला होता है M one D one is equal to M two D two. Value put करेंगे, एम वन की वैल्यू कितनी है, ये है आपकी दो सौ सत्तर, डी वन की वैल्यू है दस, एम टू की हमें पता है कितनी है वन एट्टी, और डी टू की वैल्यू निकालनी है। तो देखिए जीरो से एक जीरो कटा, अब ये तीन से काटेंगे तीन छः अठारह, तीन निम सत्ताईस, और ये हो गया नब्बे। अब देखिए नब्बे मतलब six D two is equal to क्या हो जाएगा नब्बे, तो ये डी टू is equal to क्या हो जाएगा नब्बे बटे साठ, नब्बे बटे छः, छः से अगर काटते हैं इसको तो छः एकम छः और छः पंजे तीस, तो आपका आंसर आ गया पंद्रह दिन। तो option C is right answer. अगला है, एक गाड़ी छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटे के चाल से चलती है, तो स्पीड आपकी कितनी है छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा। इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, पाँच बटे अठारह का मल्टीप्लाई, तो ये काटेंगे तो दो बार जाएगा, दो पंजे दस, तो आपका स्पीड कितनी आ जाएगी दस मीटर पर सेकंड। इसके बाद देखिए आपका टाइम कितना है तीन मिनट, तो टी इजकल टू आपका तीन मिनट है, इसको सेकंड में कन्वर्ट करेंगे, एक मिनट में साठ सेकंड होते हैं तो साठ का मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा 180 सेकेंड। अब आपको बताना है कि कितने मीटर चलेगी, दूरी बतानी है। तो चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय, और दूरी इक्वल टू क्या होता है, चाल गुणे समय। चाल आपकी कितनी है ऊपर, दस, और समय कितना है एक सौ अस्सी, तो आपका कितना आ जाएगा दूरी, अट्ठारह सौ मीटर। तो ऑप्शन है इज़ राइट आंसर. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन है x square plus x minus twenty के गुणनखंड क्या होंगे? तो x square plus x minus twenty, इसके आपको गुणनखंड बताने हैं। तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस, और ये हो जाएगा पाँच अक्कू बीस, पाँच माइनस चार इंटू एक्स माइनस बीस। फैक्टर बताने इसके हैं। तो देखिए एक्स स्क्वायर ये हो जाएगा पाँच एक्स, ये हो जाएगा माइनस का चार एक्स, और ये हो जाएगा माइनस का ट्वेंटी। अब देखिए एक्स हो जाएगा अंदर कितना होगा एक्स प्लस पाँच, फिर चार कॉमन लेंगे तो अंदर कितना हो जाएगा एक्स प्लस पाँच। अब दो आपके बन जाएंगे गुणनखंड, एक्स प्लस पाँच और एक्स माइनस चार, एक्स माइनस पाँच सॉरी एक्स प्लस पाँच और एक्स माइनस चार। तो ऑप्शन है इज़ राइट आंसर. क्वेश्चन है यदि x cube plus y cube equal to बहत्तर और एक्स वाई इक्वल टू आठ, तो एक्स माइनस वाई की वैल्यू बतानी है। तो देखिए एक्स और वाई की वैल्यू आपकी दी हुई है आठ, और आगे क्या कहता है x is greater than y, मतलब एक्स की जो वैल्यू होगी वो वाई से बड़ी होगी। तो हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं x into y equal to क्या लिख सकते हैं, चार इंटू दो। चार इंटू दो मतलब क्यों किया, आठ के बराबर ही तो होगा। तो यहाँ से हम लोग x की वैल्यू मान लेते हैं चार, y की वैल्यू मान लेते हैं दो, क्योंकि x is greater than y, x की वैल्यू जो होगी y से बड़ी होगी। अब हम लोग वैल्यू पुट कर देंगे x माइनस वाई में, तो चार माइनस दो बराबर क्या आ जाएगा आंसर आपका दो। Option B is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन है सात कामा पाँच कामा दो कामा छः, सात कामा पाँच कामा दो कामा छः का समांतर माध्य क्या होगा? तो समांतर माध्य बराबर क्या होता है, सिग्मा एक्स बटे एन, या कह सकते हैं पदों का योगफल बटे पदों की संख्या। तो पद आपके कौन कौन से हैं, सेवन प्लस पाँच प्लस टू प्लस सिक्स, और पदों का योगफल बटे पदों की संख्या कितनी है, चार, तो नीचे चार हो जाएगा। सात पाँच कितना होता है, बारह, बारह में दो एक दो जोड़ेंगे तो चौदह, चौदह में छः छः जोड़ेंगे तो आपका बीस, तो मतलब बीस बटे चार काट देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा पाँच। Option C is right answer. Question है एक सौ चालीस का तीस प्रतिशत है आठ सौ चालीस, मतलब एक सौ चालीस इंटू का का मतलब होता है मल्टीप्लाई का थर्टी प्रतिशत, मतलब थर्टी प्रतिशत कितना होता है तीस बटे सौ, किसके बराबर है आठ सौ चालीस के एक्स के परसेंट के बराबर, तो मतलब एक्स बटे सौ के बराबर है। तो हमें एक्स की वैल्यू बतानी है। तो देखिए एक जीरो से एक जीरो ये कटा, एक जीरो से एक जीरो ये कटा, चौदह तिया बयालीस होता है आपका, बयालीस इक्वल टू कितना हो जाएगा, एक जीरो से एक जीरो ये कट जाएगा, अब इसको दो से काटेंगे, दो पंजे दस और दो चक्कू आठ, दो दूनी चार, तो ये हो जाएगा बयालीस एक्स बटे पाँच। बयालीस से बयालीस काटेंगे तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पाँच। Option B is right answer. Question है कंप्यूटर का मूल पच्चीस हज़ार रुपये से घटकर इतनी हो गई तो मूल में प्रतिशत कमी क्या होगी? तो पच्चीस हज़ार से चौबीस हज़ार आठ सौ पचहत्तर हो गई, तो कितनी घटी आपकी? लगभग लगभग एक सौ पैंतीस। और बटे में आपको प्रतिशत कमी बतानी, तो प्रतिशत कमी निकालने के लिए क्या करेंगे, टोटल कमी जो कमी आई और बटे में क्या होगा, कहाँ से घटी आपकी, पच्चीस हज़ार से घटी, इसको नीचे रखेंगे और इंटू हंड्रेड, दो जीरो से दो जीरो कटा, अब ये आ गया आपका एक सौ पैंतीस बटे दो सौ, एक सौ पैंतीस बटे दो सौ। ओके गाइस, तो इसको जब पूरा काटेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा जीरो पॉइंट फाइव प्रतिशत। Option B is right answer. Question है चार हज़ार रुपये का मतलब मूलधन आपका चार हज़ार है और ब्याज आपकी कितना है, पाँच प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज की दर से मिश्र धन मतलब मिश्र धन आपका चौवालीस सौ दस हो जाता है, तो समय क्या होगा? तो देखिए आपका फार्मूला होता है ए बराबर पी वन प्लस आर बटे हंड्रेड की होल पावर एन। एन जो हो जाएगा वो समय हो जाएगा। ए की वैल्यू कितनी है आपकी, चौवालीस सौ दस और पी की वैल्यू है चार हज़ार और अंदर कितना बचेगा वन प्लस आर की वैल्यू कितनी है पाँच, ये हो जाएगा पाँच बटे सौ। और समय आपको निकालना है टी या एन कह सकते हैं, एन की वैल्यू बतानी है। तो यहाँ से ये हो जाएगा चौवालीस सौ दस बटे चार हज़ार is equal to, अब ये पाँच से ये दो, ये बीस सौ काटेंगे तो बीस हो जाएगा, तो आपका कितना आएगा इक्कीस बटे बीस की होल पावर एन। इसको अगर सॉल्व करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, ये कि, किसका होता है, इक्कीस बटे बीस का होल स्क्वायर होता है, is equal to इक्कीस बटे बीस का होल पावर एन। अब देखिए दोनों बराबर हैं, घातों की तुलना कर देंगे तो एन की वैल्यू क्या हो जाएगी दो। ऑप्शन है इज राइट आंसर. तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू, धन्यवाद।